धर्म क्या है और क्या होना चाहिए? धर्म आजकल रूहानी सच्चाइयों के स्थान पर धर्म ग्रंथों और पुरातन कथा कहानियों का पढ़ना पढ़ाना और सुनना सुनाना ही बनकर रह गया है। वह प्राचीन महापुरुषों के जीवन की जांच पड़ताल करने, धर्म पुस्तकों के ईश्वर द्वारा बनाए जाने के प्रमाण जुटाने और उनकी शिक्षाओं के तर्क वितर्क तक ही सीमित रह गया है। कई लोग नए विचारों को प्राचीन पुस्तकों के सिद्धांतों के साथ मिलाने के यत्न में लगे हुए हैं, जबकि कुछ अन्य लोग अपने धर्म को दूसरे धर्मों की अपेक्षा अधिक सत्य, अधिक प्रामाणिक और बेहतर घोषित कर रहे हैं। जो लोग धार्मिक होने का दावा करते हैं, वे अक्सर पुराने रीति रिवाजों में जकड़े रहने में ही अपना गौरव समझते हैं। लेकिन पुराने सिक्कों को चाहे वह कितना ही मूल्य एवं ऐतिहासिक महत्व क्यों ना रखते हों, नई टकसाल में ढालना पड़ता है, ताकि वह प्रचलित राज्यकाल में चल सके। इसलिए आज यह बहुत ज़रूरी है कि 21वीं सदी के मनुष्य के आगे ऐसी तालीम रखी जाए जो बाहरी आवरणों, रंग रूप और छोटी छोटी बातों को छोड़कर महत्वपूर्ण और मूल्यवान हो, जो पूर्ण और यथार्थ हो। आजकल अलग अलग धर्मों के लोगों के विचारों में जो संकीर्णता और शत्रुता प्रकट हो रही है, वह उन धर्मों के संस्थापकों की शिक्षा का नतीजा नहीं है, बल्कि उनकी सच्ची शिक्षा से अनजान होने के कारण स्वार्थ, अविद्या, धार्मिक अभिमान और पक्षपातपूर्ण रवैये का नतीजा है। वे लोग किसी एक या दूसरे महात्मा पर, जिसे गुजरे हुए सैकड़ों या हजारों साल बीत चुके हैं, विश्वास करने को ही आत्मा की मुक्ति का साधन समझे बैठे हैं। इसी धार्मिक उन्माद यानी जुनून में वे इस तथ्य को संसार के आगे रखना भूल जाते हैं कि ईश्वर परम आत्मा है, जिसकी सच्ची पूजा जीवात्मा का उसके साथ अभेद होना है। वास्तव में धर्म परमात्मा की ओर जाने और अंत में उसमें समाकर नया जीवन पाने का साधन होना चाहिए। लेकिन ज्यादातर संगठित धर्म तंग दिली के कारण कोई विशेष वेश धारण करने, पुजारियों द्वारा निर्धारित रीति रिवाजों का पालन करने और जन्म से लेकर मृत्यु तक के संस्कारों को विधिवत करने तक ही सीमित रह गए हैं और कुछ विशेष मंत्रों को विशेष विधि से उच्चारण करने को ही काफी समझ लिया जाता है। बाइबल में आता है, परमात्मा का राज्य हमारे अंदर है, जिसका सब संत महात्मा उल्लेख करते हैं और जिसके संकेत हमारे पास ग्रंथ पोथियों में मौजूद हैं।
अनुभवी पुरुषों की कमी के कारण आजकल धर्म कर्मकांड के भारी बंधनों तक ही सीमित होकर रह गए हैं। वे हमें यह नहीं सिखाते कि मनुष्य किस प्रकार अपने अंदर जा सकता है और किस प्रकार परमात्मा के राज्य को पा सकता है। वे हमारी मनोवृत्ति के फैलाव के उस जहर से जो हम सब पर चढ़ा हुआ है, बचने में हमारी सहायता नहीं करते। आजकल के धर्म हमें पिछले समय में हुए एक या दूसरे महात्मा, जैसे श्री राम, श्री कृष्ण, महात्मा बुद्ध, ईसा मसीह, कबीर साहेब, गुरु नानक आदि की पूजा करने का उपदेश देते हैं। लेकिन वे यह नहीं बताते कि उन महात्माओं ने सत्य का अनुभव कैसे प्राप्त किया और अब हम उस सत्य से कैसे जुड़ सकते हैं। धर्म इस बात पर विश्वास कर लेने पर बल देते हैं कि कोई खास धर्म ग्रंथ प्रभु से सीधे प्राप्त आदेशों यानी इल्हाम पर आधारित है, पर वे यह नहीं बताते कि उनमें लिखे अनुभवों को हम कैसे अपने जीवन में उतार सकते हैं। वे यह तो बताते हैं कि हम भवसागर से पार कैसे हो सकते हैं और वह जहाज़ जिस पर चढ़कर पार जाना है कौन सा है, पर उस पर हमें चढ़ा नहीं सकते। उनके पास भवसागर से पार जाने का कोई साधन नहीं है। उन्हें तो इस भवसागर के सफ़र का भी पता नहीं और ना ही उन्हें इसके तूफानी वेग को वश में करने का कोई तरीका आता है। इन रीति रिवाजों का, जिनको ज़्यादातर धर्मों में प्रमुखता दी गई है, कोई रूहानी लाभ नहीं। जब तक मनुष्य सावधान होकर अपने अंतर में उस मालिक से नहीं मिलता, उसके गुणों और उसकी सत्ता को अपने अंदर ग्रहण नहीं करता, उसके सब कर्म धर्म निष्फल हैं। वह परमात्मा अनंत, निश्चल, मौन और आनंद का सागर है। जब तक हमारे अंदर पूर्ण मौन और शांति ना हो, हम उस शब्द, उस धुन से नहीं जुड़ सकते जिसके द्वारा हमें उस मौन के सागर में लीन होना है। यह मौन यानी शांति ही असलियत है। जो वस्तु हमेशा अटल है, उसका अनुभव हमारी बुद्धि नहीं, आत्मा ही कर सकती है। उसे हम अपने अंदर जाकर देख सकते हैं। हम ईश्वर की कल्पना नहीं कर सकते, क्योंकि वह मन और बुद्धि से परे है। गुरु नानक साहिब फरमाते हैं, सोचे सोच ना होवई जे सोची लखवार। परमात्मा को हम स्थूल रूप में नहीं देख सकते। हम अपने अंदर सूक्ष्म और कारण मंडलों के पर्दों के पार अपनी सूक्ष्म शक्तियों द्वारा केवल उसका अनुभव कर सकते हैं। आप एक जगह और फरमाते हैं, वड्डा साहिब ऊंचा थाव, ऊंचे ऊपर ऊंचा नाव, एवड ऊंचा होवे कोय, तिस ऊंचे को जाने सोए। हम उसे केवल भक्ति और प्रेम द्वारा पा सकते हैं, कल्पना या विचार द्वारा कभी नहीं, क्योंकि परमात्मा का साक्षात्कार करना मन और बुद्धि के दायरे से परे है।
बुद्धि हमारी चेतन शक्ति के रास्ते में एक बड़ी रुकावट है। जब तक हम इस रुकावट से ऊपर नहीं उठ जाते, तब तक हम पूर्ण चेतन मंडलों में नहीं पहुँच सकते, ना ही परमात्मा का साक्षात्कार कर सकते हैं। रूहानियत का मार्ग। संत मत सुरत शब्द के मार्ग का नाम है, यानी यह सुरत के उस परिपूर्ण प्रभु, यानी शब्द के साथ जुड़ने का अंतर्मुख अनुभव है। यह अनुभव मत मतांतरों से कहीं ऊँचा है। इसी को हम संत मत या संतों की शिक्षा कहकर पुकारते हैं। यह शिक्षा परमार्थ के असली सिद्धांतों का वर्णन करती है। यह धर्मों से कहीं बढ़कर है, क्योंकि धर्म तो केवल सिद्धांतों, मान्यताओं और चमत्कारों का ही वर्णन करते हैं। सुरत शब्द मार्ग सच्चा विज्ञान है, जो किसी बात को यूँ ही मान लेने की शिक्षा नहीं देता। जब भी किसी जाति के लोगों ने इस शिक्षा को धारण करके अपने अनुभवों का वर्णन किया है, वे सब गणित की तरह एक ही नतीजे पर पहुँचे हैं। रूहानी विज्ञान का यही उद्देश्य है कि मनुष्य माया के पर्दों से मुक्त होकर स्वयं को पहचान ले कि वह आत्मा है, जो स्वयं चेतन है और महाचेतन के समुद्र का अंश है। जब आत्मा उस महाचेतन सागर में समा जाती है तो उसमें परमात्मा के गुण प्रकट हो जाते हैं, जिस तरह पानी की बूंद समुद्र में समाकर समुद्र हो जाती है। भारी रचना को लांघकर कुल मालिक तक पहुँचने का यह काम मनुष्य अपने यत्न से लाखों वर्षों में भी नहीं कर सका है, जबकि गुरु की सहायता से यह काम आसानी से किया जा सकता है। गुरु सुरत शब्द योग का मार्ग बताते हैं, जो सरल और सीधा है। अमीर या गरीब, उच्च या निम्न जाति का, विद्वान या अनपढ़, पूर्वी या पश्चिमी, उत्तरी या दक्षिणी, हर मनुष्य के लिए यह एक ही मार्ग है। सुरत शब्द योग का अभ्यास अमर जीवन और आनंद प्रदान करता है। जो लोग इस मार्ग को ठीक तरह से समझकर इस पर चलते हैं, उनके लिए यह मार्ग कुदरत के दूसरे कानूनों की तरह सादा और कुदरती है। पर जो लोग बिना सोचे समझे अंधाधुंध इस मार्ग पर चलते हैं, उनके लिए यह मार्ग कठिन है। संतजन संसार सागर के मल्लाह हैं, आत्मा को परमात्मा के साथ मिलाने का जरिया है। संत वे पवित्र आत्माएँ हैं जो धुरधाम से आकर शरीर रूपी पिंजरे के बंधनों को स्वीकार करके आत्माओं को मालिक की ओर ले जाने का व्यापार करती हैं, जो हमारा स्रोत है और जिसके साथ हमारा कुदरती संबंध है। मौलाना रूम फरमाते हैं।
चीस्त रू आ तायरे कुदसी सिफत, दर कफस महबूस बहरे मरियफ्त, आमदा बहरे तिजारत अज अदम, रू बंदा सुबाशद उरा दम बदम। मौलाना रूम का कहना है कि आत्मा वह सद्गुणी पक्षी है जो तन के पिंजरे में बंद है और आज़ाद होना चाहती है। यह सत्य का व्यापार करने के लिए इस संसार में आई है और इसका ध्यान हमेशा अपने रूहानी स्रोत से जुड़ा रहता है। संतों के अनमोल रूहानी भंडार, सुरत शब्द मार्ग के अनुभव से भरे वचन धर्म पुस्तकों में दर्ज हैं। ये सारे संसार की साझी संपत्ति है। जिस प्रकार परमात्मा सबका साझा है, उसी प्रकार संत जनों के अनुभव संपूर्ण मानव जाति के मार्गदर्शन के लिए हैं। ये किसी विशेष जाति या धर्म की संपत्ति नहीं, परमात्मा उनका है जिन्हें परमात्मा ने अपना बना लिया है। भगत रविदास जी फरमाते हैं, आपन बापे नाही किसी को, पावन को हर राजा, मोह पटल सब जगत बेआप्यो, भगत नहीं संतापा। गुरु साहिबान के अनमोल पारमार्थिक वचन रूपी लाल आदि ग्रंथ के रूप में हमारे पास मौजूद हैं। Gurmat Siddhant नामक पुस्तक दो भागों में प्रकाशित है, जिसमें इस खजाने को संसार के सामने स्पष्ट रूप में प्रकट करने का तुच्छ सा प्रयत्न किया गया है और गुरमत सार इसकी प्रस्तावना है। गुरु अर्जन देव जी का कथन है, प्यू दा दे का खोल डिठा खजाना, ता मेरे मन प्या निधाना। सुरत शब्द योग का ध्येय हमारी आत्मा को सीधे मालिक से जोड़ने का प्रयत्न करना है। यह आत्मा को मालिक का अनुभव करवाने का मार्ग है। दीक्षा के समय गुरु शिष्य को भली प्रकार समझाकर इस मार्ग पर लगा देता है। यह साइंस उतनी ही पुरानी है जितना मनुष्य है और यह मार्ग सत्पुरुष का बनाया हुआ है। संक्षेप में गुरमत सिद्धांत लोगों को प्रेरणा देने का एक प्रयास है कि उठो, जागो और संतों को जो रूहानी बादशाह हैं, गली गली, नगर नगर, देश देश, जहां भी वह मिल सकें, ढूंढो और उनकी शरण लेकर इस मार्ग पर चलो जो खड़क की धार के समान है, जिसमें स्थूल शरीर के मोह को सूली पर चढ़ाना पड़ता है। किसी ऐसे गुरु की तलाश करो जो तुम्हें असत्य से सत्य की ओर चलने का केवल उपदेश ही ना दे, बल्कि स्वयं लोक परलोक और रूहानी मंडलों पर तुम्हारे साथ चले भी। गुरु नानक साहिब कहते हैं कि जो जीवन में हमारा साथ निभाते हैं वे ही हमारे मित्र हैं और वे ही हमारे साथ खड़े रहेंगे जहां हमारे कर्मों का लेखा जोखा होना है। सज्जन सेई नाल मैं चलदियां नाल चलन, जित्थे लेखा मंगिए तित्थे खड़े दिसन।
मौलाना रूम कहते हैं कि वह इस जहां में भी और उस जहां में भी तुम्हारे साथ होगा, ताकि तुम राह से भटक ना जाओ। बातु बाशद दर मकान ओ ला मकान, चू बमानी अज सरा ओ अज दुकान। गुरु अर्जुन देव जी दुनिया के झूठे मित्रों को छोड़कर संतों के साथ नाता जोड़ने की हिदायत करते हैं, जो हमारे मरने के बाद भी हमारा साथ नहीं छोड़ते। नानक कचड़ियां स्यों तोड़, ढूंढ सज्जन संत पक्कियां, ओए जीवंदे विछुड़े, ओए मोया ना जाही छोड़। हमारी आत्मा उन मंडलों से आई है जो समय और स्थान की सीमा से परे है। इसलिए तुम संतों की संगति में अंतर आत्मा को जागृत करो, जो स्थान और समय की सीमा से परे है और परमात्मा से अभेद है। हमारे सारे दुख मालिक से बिछुड़ जाने की वजह से हैं। उससे अपनी अंतरात्मा को जोड़कर सुखी हो जाओ। संत हमारे सच्चे मार्गदर्शक हैं। उनसे सीखो कि तुम किस प्रकार शांति प्राप्त कर सकते हो और किस प्रकार अंतर में पूर्ण स्थिरता और मौन को प्राप्त करके अपने अंदर सूर्यों के सूर्य यानी प्रकाश के स्रोत की ओर मुख कर सकते हो। संतों की शिक्षा कुदरती और सबसे प्राचीन है। यह मनुष्य के साथ ही आई है। यह एक निश्चित और अटल मार्ग है जो कभी बदला नहीं, आदि काल से चला आ रहा है और जिसे कोई घटा बढ़ा नहीं सकता, क्योंकि यह परमात्मा का बनाया हुआ है। गुरु, संत और महात्मा जो मालिक से अभेद हैं, इस मार्ग की शिक्षा सदा से देते चले आ रहे हैं। यह मार्ग कुदरती है और निजी तौर पर हम इसका अनुभव प्राप्त कर सकते हैं। यह इंसान का बनाया हुआ नहीं, खुद खुदा का बनाया हुआ है। इस मार्ग में किसी को अंधविश्वास करने की जरूरत नहीं। इसका अनुभव खुद अपने अंतर में प्राप्त किया जा सकता है। धर्म और सांप्रदायिकता। आमतौर पर लोग कर्मकांड को परमात्मा से ज्यादा जरूरी समझते हैं। सांप्रदायिक दृष्टि वाले लोग केवल धर्म पुस्तकों पर विश्वास रखने वाले और किसी पुराने महात्मा में श्रद्धा रखने वाले व्यक्ति को धर्मात्मा मानते हैं। वास्तव में यह धर्म नहीं, सांप्रदायिकता है जो अमर बेल का कार्य कर रही है। यह धर्म पर पलती है और धर्म का रंग लेकर उसी का रक्त चूसती है, यहाँ तक कि धर्म के प्राण तक उड़ जाते हैं और सांप्रदायिकता मुर्दा चमड़े में निवास करती है। मस्त हाथी की तरह यह उसी किले को नष्ट कर देती है जो इसे आश्रय देता है और जिसकी चौकीदारी और हिफाजत करने का यह दावा करती है। धर्म के ठेकेदार बनकर सांप्रदायिकता धर्म के भारी रीति रिवाजों को सच्चे धर्म के रूप में स्थापित करती है। यह जातिवाद को बढ़ावा देती है और लोगों को असलियत से दूर कर देती है।
सांप्रदायिकता के पुजारी केवल बाहरी आडंबरों पर मोहित होकर यह मान बैठे हैं कि रीति रिवाज ही सब कुछ है और अंतिम आदर्श है। इनके अतिरिक्त और सब कुछ वे पाखंड समझते हैं। हर मजहब जो मनुष्य की आत्मिक मुक्ति के लिए शुरू होता है, अंत में एक अच्छा खासा जेल खाना बन जाता है, जिसके परे कुछ सोचना या समझना बहुत कठिन हो जाता है। लोगों में अपने धर्म से पहले हो चुके महापुरुषों और धर्म पुस्तकों के लिए आदर और बाकी सब के लिए नफरत पैदा हो जाती है। दिली और दिमागी गुलामी का फंदा गर्दन में पड़ जाता है और धार्मिक अभिमान और तंगदिली का पर्दा आंखों पर पड़ जाता है। मनुष्य अपनी सीमाएं आप ही बना लेता है और कुएं के मेंढक की भांति उनसे परे कुछ नहीं देख सकता। धर्मों के रीति रिवाज जिन्हें उनके आरंभ करने वालों ने मालिक के प्रेम, दुनिया के त्याग और पूजा की आज़ादी की नींव पर रखा था, आज सांप्रदायिकता के ठेकेदारों के हाथों में आकर हथकड़ियों और बेड़ियों का काम दे रहे हैं और अलग अलग धर्मों के लोगों में आपसी दुश्मनी और लड़ाई का कारण बन रहे हैं। वे सच्चे और विश्वव्यापी धर्म के विचार से बहुत दूर हैं। मनुष्य जीवन का उद्देश्य परमात्मा से मिलाप करना, उसके प्रेम और सिमरन में मग्न रहना तथा उससे और उसकी रचना से प्यार करना है। लेकिन इसके विपरीत परमात्मा से हटकर प्रेम से शून्य होकर मनुष्य मनुष्य का दुश्मन बन रहा है। वह परमात्मा का प्रेमी या भक्त बनने के स्थान पर धर्मांध यानी दीन धर्म का ठेकेदार यानी निपट दुनियादार बन रहा है। दुनियादारी क्या है? उस परमपिता से विमुख होना, उसे छोड़कर किसी और से प्रेम करना या किसी और की स्तुति सुनना। बू अली शाह कलंदर फरमाते हैं, दानी की चीस्त दुनिया दिल अज खुदा बुरीदन, जुज इश्के ऊ गुजीदन जुज जिक्रे ऊ शुनीदन। इसलिए तुम परमात्मा के प्रेमी बनो। यदि धर्म उपदेशकों के उपदेश के वास्तविक उद्देश्य को प्राप्त करना चाहते हो तो तुम दुनिया और दुनिया के धर्मों से मुख मोड़कर अपने अंदर सच्चे मालिक से मिलो। आप एक जगह और फरमाते हैं, गर हमी ख्वाहिद पेवस्तन बा वाए वायजा, बायद अज दुनिया ओ दी गर्दन शुमा रा इन किता। जिनकी आंतरिक आंख खुल जाती है वे इन बातों को समझते हुए इनसे अलग ही रहते हैं। इस बारे में साईं बुल्ले शाह फरमाते हैं, बुलिया धर्मशाला तड़वाई रहंदे, ठाकुर द्वारे ठग, विच मसीता कुसत्तिये रहंदे, आशिक रहन अलग।
Roohaaniyat Dharm का आधार। धर्म शुरू किस प्रकार होता है? जब मनुष्य यह महसूस करता है कि उसकी अपनी जिंदगी अपने आप में स्वतंत्र नहीं है, तब वह जीवन के भेद की खोज में लगता है और इसके क्यों और किस प्रकार को जानने का प्रयास करता है। वह जानना चाहता है कि क्या कोई और भी हस्ती है जो इस जीवन का आधार है। यदि है तो वह उसे जानना चाहता है। जब उसके अंदर खोज की यह भावना जाग उठती है तो वह बाहरी मत मतांतरों को आदर्श नहीं मानता और ना ही किसी धार्मिक कानून को पूर्ण समझता है। वह उस परम तत्व की खोज में लगता है जो क्या अमीर और क्या गरीब, क्या धार्मिक नेता और क्या साधारण व्यक्ति, सभी के अंदर छिपा हुआ है और जिसकी झलक हमें प्रार्थना या ध्यान में लगे हुए मनुष्य के मुख पर नजर आती है। इससे किसी और परम सत्ता के होने का एहसास होता है, लेकिन उसको जानने से पहले अपने आप को जानने की जरूरत है। अपने आप को जान लेना सब कुछ जान लेने का क ख ग है। आम लोग बाहरी चिन्ह चक्रों के धारण करने और किसी एक या दूसरे मत को मानने को धर्म समझते हैं, पर परमार्थ का संबंध आत्मा के साथ है। आत्मा क्या है, इसको जानकर और इसका आधार जो परम आत्मा या सारे संसार की आत्मा है, उसमें आत्मा को मिला देने का नाम सच्चे अर्थों में धर्म है। आत्मा पर्दों में छिपी होने के कारण परतंत्र है। हमें उन पर्दों को उतार कर उसे स्वतंत्र करना है। वह पारब्रह्म यानी स्थूल, सूक्ष्म और कारण मंडलों से पार में पहुंचकर ही मुक्त हो सकती है। इस प्रकार आत्मा रूपी बूंद को मालिक रूपी समुद्र में मिला देने का नाम धर्म है। बुद्धि की पहुंच। Roohaaniyat Dharm की जान है। उसका आंतरिक भाग यानी सार तत्व है। संत महात्मा संसार को इस आंतरिक धर्म का उपदेश देते हैं। यद्यपि यह जीवन का आधार है, लेकिन इसके बारे में आम लोग नहीं जानते। इसकी झलक इंद्रियों और बुद्धि के स्थिर होने पर ही मिल सकती है। यह मन इंद्रियों और सोच विचार का विषय नहीं। यह कभी विचार की सीमा में आने वाली वस्तु नहीं। कोई भी बौद्धिक चतुराई या अकलमंदी हमें उस तक नहीं पहुंचा सकती, चाहे लाखों करोड़ों विचार और चतुराइयां ही क्यों ना की जाएं। गुरु नानक देव जी फरमाते हैं, सोचे सोच ना होवई जे सोची लखवार।
सोच विचार से उसे जानना बिल्कुल असंभव है। कहा जाता है कि एक बार सेंट ऑगस्टिन समुद्र के किनारे बैठे अपनी डी ट्रिनिटेट नामक पुस्तक लिख रहे थे। वहाँ उन्होंने एक बालक को देखा जो समुद्र का पानी सीप में भर भर कर रेत में अपने बनाए हुए एक छोटे से खड्डे में डाल रहा था। प्रश्न करने पर उस बालक ने उत्तर दिया कि वह सारे समुद्र के जल को उस खड्डे में डालकर समुद्र खाली कर देना चाहता है। सेंट ऑगस्टिन ने उस बच्चे से कहा कि तेरी मेहनत सब बेकार जाएगी। बच्चे ने जवाब दिया कि उसको अपनी मेहनत का कुछ न कुछ फल मिलने की आशा है, लेकिन उस परमात्मा को जो सबका आधार है, बुद्धि द्वारा समझने का तुम्हारा यानी ऑगस्टिन का प्रयास बिल्कुल व्यर्थ है। रूहानियत का वास्तविक अनुभव। परमात्मा वह शक्ति है जो हमें समझने और ज्ञान ग्रहण करने की योग्यता प्रदान करती है। संत महात्मा आत्मा और परमात्मा के रिश्ते को अनुभव द्वारा समझने पर ज़ोर देते हैं। वे नकद धर्म सिखाते हैं, जिसका अनुभव इस जीवन में ही हो सकता है। हमारी आंतरिक आँखें उसके प्रकाश को देखने और हमारे आंतरिक कान उसकी मधुर वाणी को सुनने के योग्य बन सकते हैं। सच्चा धर्म हमें वह आंतरिक अनुभव करवा देता है, जिसके द्वारा जीते जी परमेश्वर की हस्ती पर दृढ़ विश्वास आ जाता है, परम आनंद और पूर्णता प्राप्त हो जाती है। यह संसार उसी का रूप प्रतीत होता है और हम पर उसकी सेवा का रंग चढ़ जाता है। मरने के बाद इन सब की प्राप्ति का क्या भरोसा है? फ्रांस के एक फिलासफर बर्गसा ने इसे खुला धर्म कहा है। इसके विपरीत उधारी धर्म है, जिसे बर्गसा ने बंद धर्म कहा है, जो रीति रिवाजों का केंद्र है। उनका कहना है कि मौत के बाद उसके फल की प्राप्ति का वर्णन करना सिर्फ़ जबानी जमा खर्च है। उसका क्या विश्वास है? आज हमें नकद या खुले धर्म की आवश्यकता है, जिसकी रूहानी लहरों में स्नान करके आत्मा नवजीवन प्राप्त करे और गदगद हो जाए। मालिक और रूहानियत किसी जाति या धर्म की जायदाद नहीं है। जीवन के तीन पहलू, शरीर, मन और आत्मा। प्रत्येक मनुष्य आत्मा, मन और शरीर के मेल से बना है। इसलिए वह आत्मिक, मानसिक और शारीरिक किसी भी प्रवृत्ति का हो सकता है और उसी के अनुसार अपनी क्षमता की खोज कर सकता है। जिस मनुष्य की वृत्ति आत्मिक है, वह आत्मिक पूर्णता का जलवा देख सकता है। भौतिक शरीर के दस औज़ार यानी यंत्र हैं, जिनके द्वारा यह कार्य करता है। पाँच कर्म इंद्रियाँ जिनके द्वारा कार्य किए जाते हैं। हाथ, पांव, जबान यानी बोलना और नीचे की दो इंद्रियाँ।
पांच ज्ञान इंद्रियां जिनके द्वारा ज्ञान प्राप्त किया जाता है, आंखें, कान, नाक, जबान यानी स्वाद और त्वचा। मन के चार यंत्र हैं जिनके द्वारा यह कर्म करता है। एक, मन, समझने, मनन करने और निर्णय करने की शक्ति। दो, चित्त, चिंतन, स्मरण शक्ति और ध्यान। तीन, बुद्धि, विवेक और फैसला करने की शक्ति। चार, अहंकार, हौमे या खुदी, निश्चय को कार्य में बदलने की शक्ति। मन के इन पहलुओं का संबंध अकल, समझ, विवेक और अनुभव या पहचान करने से है और सब मिलकर ज्ञान की ओर ले जाते हैं। कर्म शरीर से होते हैं, विवेक मन से होता है और आनंद आत्मा द्वारा अनुभव किया जाता है। जब ये तीनों यानी शरीर, मन और आत्मा समता में आकर एक स्वर हो जाते हैं तो जीवन शांत, आनंदमय और आदर्श बन जाता है। मनुष्य के विकास में प्रशिक्षण यानी ट्रेनिंग, अभ्यास, ज्ञान और मनन चिंतन बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। हम सब जानते हैं कि व्यायाम करने वाला मनुष्य पहलवान बन जाता है और सैकड़ों मनुष्य उसका मान करते हैं। मन और बुद्धि का व्यायाम करने वाला व्यक्ति बुद्धिमान और चतुर हो जाता है और हजारों आदमियों की दृष्टि में ऊंचा हो जाता है। आत्मा का व्यायाम यानी अभ्यास करने वाला मनुष्य लाखों पर छा जाता है। सब उसका आदर करते हैं और वह हर समय प्रसन्न रहता है। यह कर्म, ज्ञान और उपासना की असलियत है। तवज्जो और तवज्जो को केंद्रित करने की शक्ति आत्मा के यंत्र हैं। इनके सही उपयोग से ध्यान की एकाग्रता प्राप्त होती है और एकाग्रता से सुरत को सहायता मिलती है, जो अंतर में शब्द को सुनने की शक्ति है। अंतर में शब्द का सुनना श्रुति है, यही प्रणव का प्राणों द्वारा गान है। आकाशवाणी का सुनना है, यही आत्मा का आनंद है। इस शब्द धुन में स्वाभाविक आकर्षण है, इसके द्वारा मन स्थिर हो जाता है। यही नकद धर्म है। इसी को सुरत शब्द योग कहा गया है, जो केवल गुरु की दीक्षा द्वारा प्राप्त हो सकता है। बाहरमुखी और अंतर्मुखी धर्म। साइंस प्रत्यक्ष जगत का विज्ञान है। धार्मिक कर्मकांड के नियम शारीरिक रहन सहन तथा आचार व्यवहार के विषय हैं और परमार्थ आत्मा का और घट के आंतरिक खंडों ब्रह्मांडों का ज्ञान है। वह मालिक का अनुभव करने और उसके साथ अभिन्न होने का विज्ञान है, जो एक लाबयान और निराली हकीकत है। परमार्थी धर्म यानी संतमत, कमाई यानी अभ्यास और निजी अनुभव का विषय है।
यह आत्मिक उन्नति द्वारा मनुष्य के जीवन में परिवर्तन लाने का नाम है। यह बौद्धिक संपदा के विकास का नाम नहीं। यह तो हमारी आत्मा के उस पूर्ण प्रभु में जाग उठने या पूर्ण सत्य में प्रवेश करने का नाम है। संतमत को धारण करके आत्मा प्रफुल्लित होती है, शांति और आनंद प्राप्त करती है। जिन्हें यह अनुभव है, वे मालिक की निकटता का अनुभव करते हैं। उन्हें मालिक की हस्ती सच साबित करने के लिए तर्कयुक्त यानी दलीली प्रमाणों की आवश्यकता नहीं होती। मालिक का अनुभव मन और तर्क की पहुँच से परे है, लेकिन यह तर्क के विरुद्ध नहीं है। जो मालिक में मग्न रहते हैं, वे भी उसका पूरी तरह वर्णन नहीं कर सकते। उसके भेद वर्णन की सीमा से परे हैं। उन्हें बाहरी आँखें देख नहीं सकती। परमात्मा के अनुभव की प्राप्ति के लिए पूर्ण मौन आवश्यक है। लंबी चौड़ी चर्चाएँ हमें उससे दूर ही रखती हैं। वह तर्क, सोच विचार और बौद्धिक चतुराइयों से परे की वस्तु है। वह आत्मा पर प्रकाश की भांति प्रकट होता है, लेकिन बाहरी ज्ञान में उलझे रहने के कारण हम इसे देख नहीं सकते। बाहरी ज्ञान हकीकत से बेखबर है। हम बाहरी विद्याओं के ज्ञान में ही फंसे हुए हैं और आंतरिक तत्व के ज्ञान की ओर से पूरी तरह अचेत हैं। हम अपने शारीरिक दुखों, तापों आदि को दूर करने का इलाज तो करते हैं, पर यह कभी नहीं सोचते कि हमारे मन की नीच गति को किस तरह रोका जा सकता है। हम जन्म से लेकर मृत्यु तक अपना जीवन खाने, पीने और सोने में बिता देते हैं, लेकिन अपने आप को और अपने आधार उस पूर्ण परमेश्वर को नहीं जानते। हम केवल भारी या स्थूल चीजों में फंसे रहते हैं। फिर हम उस मालिक को जो अंतर में मौजूद है कैसे पा सकते हैं? गुरु साहिब फरमाते हैं, नदरी आवे तिस्यो मोह, क्यों मिलिए प्रभ अबिनासी तो। मालिक को हम अपने अंदर ही पा सकते हैं, इसलिए हमें अपने अंदर ही दृष्टि डालनी होगी। वहीं से आनंद का खजाना प्राप्त हो सकता है। वह मालिक नाम और शब्द रूप होकर सब जगह व्याप्त है, लेकिन हम उसे तब तक नहीं सुन सकते जब तक हम बाहरी शोर से हटकर आंतरिक सुन यानी पूर्ण मौन की एक रूपता में प्रवेश नहीं कर लेते। जो व्यक्ति अंदरूनी असलियत देखने के लिए बाहरी आंखों, सुनने के लिए बाहरी कानों और बोलने के लिए बाहरी रचना के मोहताज हैं, वे परमार्थ की दृष्टि से मुर्दा हैं। जब हम अंदर जाते हैं, हम बिना पैरों के चलते हैं, बिना हाथों के काम करते हैं, बिना नेत्रों के देखते हैं और बिना कानों के सुनते हैं।
आदि ग्रंथ में दर्ज है, अखी बाजों वेखना विन कन्ना सुनना, पैरां बाजों चलना विन हत्था करना, जीबे बाजों बोलना यूँ जीवत मरना, नानक हुक्म पछाण के त्यों खसमे मिलना। तुलसीदास जी भी रामचरितमानस के बालकांड में यही फरमाते हैं, बिन पद चलई सुने बिन काना, कर बिन करम करी विधि नाना। सबसे पहले हमें अपने आप को जानना आवश्यक है। यह तभी हो सकता है जब हम अपने ध्यान को बाहर भटकने से रोकें और अंदरूनी दुनिया में प्रवेश करके अंदरूनी मौन और स्थिरता का आधार बनाएं। तभी आत्मा अपने परमात्मा को देख सकती है। परमार्थ का मुख्य ध्येय आत्मा और परमात्मा का मिलाप है। महात्मा बुद्ध फरमाते हैं कि वास्तविक तत्व की ऊंचाइयों को हम अपने अंदर ही पा सकते हैं। बाइबल में कहा गया है, खुदा की बादशाहत हमारे अंदर है। आंतरिक यात्रा के लिए न घर बार न कामकाज छोड़ने की जरूरत है और ना ही जाति या धर्म को बदलने की। यह कार्य हम सांसारिक कामकाज करते हुए भी कर सकते हैं। इसकी युक्ति पूरे सदगुरु से प्राप्त होती है, जो अंतर में हमारा मार्गदर्शन भी करते हैं। गुरु अर्जन देव जी फरमाते हैं, नानक सतगुर पेटिए पूरी होवे जुगत, हसंदियां खेलंदियां पहनंदियां खावंदियां विच्चे होवे मुकत। संसार को छोड़कर जंगलों में भटकने की आवश्यकता नहीं। खुद अपने अंदर स्थिर होना ही वास्तविक एकांत है। जिन्होंने अभ्यास द्वारा आत्मिक उन्नति कर ली है, ऐसे व्यक्ति भीड़ भाड़ में भी एकांत प्राप्त कर लेते हैं। वे जब चाहें अपने अंदर एकांत में जा सकते हैं। जैसा मौन, जैसी शांति उन्हें अपने अंदर मिलती है, वैसा मौन, वैसी शांति और स्थिरता बाहर किसी स्थान पर नहीं मिल सकती। बाहर के जंगलों और नदियों के किनारों पर कुछ नहीं मिल सकता जब तक कि हमारा मन एकाग्र ना हो। धर्म के दो पहलू हैं, एक सामाजिक और दूसरा आत्मिक। सामाजिक धर्म का उद्देश्य केवल किसी विशेष समाज या श्रेणी का समर्थन और विकास है। आपसी मेल मिलाप या आचार व्यवहार के नियमों का सुधार, पुरानी यादगारों और त्योहारों को मनाना और धार्मिक कर्मकांड का पालन करना, यह प्रवृत्ति का मार्ग है। लेकिन आत्मिक धर्म का कार्य केवल आध्यात्मिक है, यानी यह जानना है कि आत्मा क्या है और उसका मालिक के साथ क्या संबंध है। इसका ध्येय केवल आत्मा की उन्नति करना और उसको मालिक के साथ जोड़ना है, ताकि जीव अपने जीवन काल में ही सब बंधनों से मुक्त होकर परमात्मा का अनुभव प्राप्त कर ले और उसमें अभेद हो जाए। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है और समाज का आधार आत्मिक उन्नति है।
जिस तरह जिस्म की कीमत उसके अंदर बसी रूह से है, उसी प्रकार किसी समाज का महत्व उसके सदस्यों की रूहानी जागृति पर निर्भर है। लेकिन आत्मिक उन्नति की कमी से समाज तंगदिली, धार्मिक पक्षपात और खुदगर्जी का केंद्र बन जाता है, जो विभिन्न मतों के आपसी विवाद, द्वेष और झगड़ों का मुख्य कारण है। संतों का मत केवल रूहानी है। वे चाहे किसी भी समाज में रहते हों, पर उनका असली उद्देश्य अचेत यानी सोई हुई आत्माओं को चेताना है, सुरत शब्द योग की कमाई करवाना है। इसलिए वे धार्मिक और जाति संबंधी झगड़ों बखेड़ों से दूर ही रहते हैं। वे ना तो किसी नए धर्म या संप्रदाय की स्थापना करते हैं, ना किसी पुराने धर्म को गिराते हैं। आजकल सामाजिक धर्मों की कमी नहीं, कमी है तो आत्मिक धर्म की। मनुष्य के लिए इस असलियत को समझना आवश्यक है। यदि असलियत का बोध हो जाए तो वह चाहे ग्रस्त हो या त्यागी हो जाए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। सब धर्मों की बुनियाद में Roohaaniyat यानी सुरत शब्द मार्ग का उपदेश है, जो लगभग लुप्त होता जा रहा है। केवल टेक ही टेक बाकी रह गई है। संतों की शिक्षा किसी ग्रंथ या कर्मकांड की रूढ़ियों और बंधनों से संबंध नहीं रखती। इसका संबंध आत्मा की उन्नति से है, आत्मा को नाम में रंग देने से है। यह आत्मिक आनंद को प्राप्त करने की विधि है जो सत्संग द्वारा प्राप्त होती है, सिखाने पढ़ाने से प्राप्त नहीं होती। जब आत्मिक अनुभव में आनंद आता है तो जीव उसमें मग्न रहता है और सुरत स्थिर हो जाती है। सुरत के स्थिर हो जाने पर काल और माया का ख्याल तक पास नहीं फटकता। संतों की शिक्षा इल्मे लुदनी आत्मज्ञान है, जो बगैर पढ़े लिखे प्राप्त होता है। संतों की जीवनियों पर दृष्टि डालें, उन्हें पूर्ण आत्मिक ज्ञान प्राप्त था। सब संतों का मत एक ही राह है, चाहे वे किसी जाति या देश में हुए हों, उसमें अंतर या भेद की संभावना नहीं। संत रीति रिवाज और कर्मकांड के झंझटों की ओर ध्यान नहीं देते। उनका उद्देश्य जीवों को आत्मिक शिक्षा देकर मालिक के साथ जोड़ना है। वे संसार को मालिक से विमुख करने के लिए नहीं आते। मौलाना रूम कहते हैं कि जब मूसा ने एक भक्त के दिल को ठेस पहुंचाई तो खुदा ने यह कहते हुए उसे फटकार दिया कि तुम जोड़ने के लिए आए थे, तोड़ने के लिए नहीं। तू बराए वसल करदन आमदी, ने बराए फसल करदन आमदी। अंत में यह कहना जरूरी है कि संतों की शिक्षा प्रकृति के अन्य प्रसादों जैसे प्रकाश, हवा, जल आदि की भांति सबके लिए मुफ्त है।
विज्ञान और धर्म। आमतौर पर वैज्ञानिकों की धारणा है कि धर्म केवल भ्रम या अंधविश्वास है और मनुष्य धर्म के बिना भी उतने ही आराम से रह सकता है जितना धर्म का पालन करते हुए। एक प्रसिद्ध जर्मन दार्शनिक कार्ल मार्क्स का कहना है कि धर्म मनुष्य के लिए अफीम का काम करता है। इसके विपरीत आस्तिक यह कहकर प्रसन्न होते हैं कि विज्ञान ने सर्वनाश के शैतानी हथियार तैयार किए हैं और संसार में झगड़े और अशांति को बढ़ाया है। वैज्ञानिक यह तो मानते हैं कि मनुष्य के अंदर मन है और अगर इसका भली प्रकार ख्याल रखा जाए तो आत्मा, अगर इस प्रकार की कोई वस्तु है तो अपनी चिंता आप ही कर लेगी। उनकी प्रार्थना कुछ इस प्रकार की होती है, हे मालिक, अगर कोई है तो मेरी आत्मा यदि कोई है तो कि संभाल कर। उन्हें आत्मा और परमात्मा दोनों के बारे में शंका है, इनके होने में पक्का विश्वास नहीं। संत महात्माओं के लिए आत्मा एक सच्ची हस्ती है, जो चंचल मन और शरीर, जो मिट्टी का पुतला है, के बंधनों में फंस गई है। उनके लिए जीवन का आदर्श आत्मा को इन बंधनों से मुक्त करके परमात्मा के साथ जोड़ना है। यह उन्होंने अपने अनुभव द्वारा जाना है। आत्मा की इन बंधनों से आज़ादी को वे मुक्ति कहते हैं। बहुत से लोग मुक्ति का वास्तविक अर्थ नहीं समझते। इसके बारे में उनकी धारणा अलग-अलग है। कई लोग तो पत्थर की भांति जड़ हो जाने को मुक्ति कहते हैं और कई बूंद के समुद्र में मिल जाने को यानी ज्योति के ज्योत में समा जाने को मुक्ति समझते हैं। असल में दिल यानी मन के कारण आत्मा और शरीर का एक दूसरे से बंध जाना बंधन है और उस बंधन के ना रहने का नाम मुक्ति है। सांसारिक कामकाज करते हुए भी अंदरूनी तौर पर हर वक्त परमात्मा से लिव जोड़े हुए सांसारिक जिम्मेदारियां पूरी करने की गति संतों की दृष्टि में मुक्ति है। इसे ही जीवन मुक्त होना कहा जाता है। परमार्थ की प्रथम सीढ़ी गुरु भक्ति है, फिर नाम की कमाई है जिससे मुक्ति प्राप्त होती है। यह मुक्ति की वह अवस्था है जिसमें सच्चे दुर्धाम की जीते जी प्राप्ति होती है, जो आत्मा का निज धाम है। हाफिज साहिब फरमाते हैं, हाफिजा खुलदे बरी खनाए मोरेसु मन अस्त। ए हाफिज, सचखंड मेरा मौरूसी यानी पैतृक घर है।
सभी जीवित वस्तुओं, जिसमें मनुष्य भी शामिल है, पर वातावरण के दो प्रभाव होते हैं, एक अंदरूनी और दूसरा बाहरी, जिनकी सीमा नहीं है और जो सारे संसार में समान रूप से व्याप्त है। जब तक मनुष्य की आकांक्षाओं और बाहरी वातावरण में तालमेल रहता है, वह खुश रहता है। यदि सब कुछ हमारी इच्छा अनुसार होता रहे, हम प्रसन्न हैं। लेकिन देखने में आता है कि यह एक रस रहने की हालत अधिक समय तक नहीं रह सकती, क्योंकि अंदर और बाहर के हालात स्थिर नहीं हैं, दोनों ही बदलते रहते हैं। मनुष्य इस एक रास्ता को पाने के लिए दो प्रकार से कोशिश करता है। एक तो बाहरी पदार्थों पर इस प्रकार अधिकार पाकर कि उसकी ज़रूरतें जब भी वह चाहे पूरी हो सकें, और दूसरे अंतर की उत्तेजनाओं, तृष्णाओं को इस प्रकार वश में करके कि बाहर के सदा बदलने वाले वातावरण का उसके ऊपर असर ना हो। यदि विज्ञान और धर्म के लाभ और उनकी सीमाओं पर गहराई के साथ विचार करें तो उन दोनों का आपस में तालमेल बिठाने के लिए कई आधार मिल जाएँगे। साइंस का संबंध भौतिक पदार्थों से है, जिनका जोड़-तोड़ किया जा सकता है और जिनका आकार, नाम तथा वज़न होता है। विद्युत अणुओं से लेकर सितारों तक वे सब पदार्थ जिनका वर्णन हम शब्दों में कर सकते हैं, विज्ञान की सीमा के अंदर हैं। हमारे भाव तथा मानसिक विकार और बाहर के वे सब पदार्थ भी जो हम पर प्रभाव डालते हैं, विज्ञान के दायरे में ही आते हैं। बाहर के विज्ञान में हम हर वस्तु को इन इंद्रियों, आँखें, कान, नाक आदि द्वारा देख, सुन और सूंघ सकते हैं, पर अंदर की दुनिया निराली है। वहाँ हमारी इस प्रकार की पहुँच नहीं। बाहर की इंद्रियाँ मनुष्य के अंदर की अवस्था को नहीं देख सकती। दूसरी बात यह है कि विज्ञान की खोज में हम बाहर की सामग्री से बहुत कुछ सहायता ले सकते हैं और बहुत से लोग उनके बारे में तजर्बा कर सकते हैं। विज्ञान के तजर्बों और नतीजों को हम प्रत्यक्ष देख सकते हैं। बाहर की दुनिया में विज्ञान के विशेष महत्व के यही मूल कारण है। विज्ञान में सदा नए प्रयोग हो रहे हैं और होते रहेंगे। इनका कोई अंत नहीं और जिंदगी यूँ ही बदलती रहेगी। इसके विपरीत आत्मिक मंडल बहुत अलग है। वे अद्भुत हैं, पर वहाँ पहुँचा नहीं जा सकता, क्योंकि ना वे इन भौतिक आँखों द्वारा देखे जा सकते हैं और ना बुद्धि द्वारा समझे जा सकते हैं। इसलिए धर्म में विश्वास केवल पहुँचे हुए महात्माओं द्वारा कही गई बातों पर निर्भर करता है, जिन्होंने अनुशासन और अभ्यास द्वारा अपने को पवित्र किया और अपने अंदर सत्य का साक्षात्कार कर परम आनंद पाया।
बाधाओं को लांघकर शांति और आनंद अपने अंदर ही पाया जा सकता है। आनंद का वह भंडार मनुष्य के अपने अंदर है, जिसे पाकर वह अंदरूनी उत्तेजनाओं पर काबू पाता है और उसकी खुशी का बीमा हो जाता है, यानी खुशी स्थायी हो जाती है। चाहे बाहर की दुनिया में उसे सिर छिपाने के लिए भी स्थान ना हो। धर्म के मार्ग में बहुत सी रुकावटें हैं। सब इंसान जिनमें संत महात्मा भी हैं, मरते हैं। मौत के बाद उनके संदेश और उपदेश में बहुत सी मनगढ़ंत बातें मिलाकर उन्हें खींचतान करके तोड़ मोड़ दिया जाता है। उनकी निजी रसाई यानी पहुंच और अनुभवों का दूसरे लोग विज्ञान के आविष्कारों और यंत्रों की भांति लाभ नहीं उठा सकते और ना हमारे पास ऐसा मसाला है जिसके सहारे संतों की रूहानी रसाई और अनुभवों को हम बाहर औरों के सामने रख सकें। जिस प्रकार रेडियो से हम सारे संसार से वार्ता कर सकते हैं या हवाई जहाज पर सवार होकर हम सारे संसार जल थल पर उड़ सकते हैं। एक संत की अवस्था प्राप्त करने के लिए हमें उनकी शिक्षा के अनुसार चलना पड़ता है। यह शरीर संतों की प्रयोगशाला है। इसके अंदर जाना और संतों के तजर्बों को अपने अनुभव में लाना पड़ता है। अंदरूनी दुनिया का आम तौर पर सबको एक साथ सामूहिक अनुभव नहीं होता। प्रत्येक आत्मा अकेले ही अपने अंदर उस अनुभव का रस लेती है। इसलिए Roohaaniyat निश्चयपूर्वक निजी या व्यक्तिगत अनुभव है। धार्मिक जीवन विशाल मंदिरों, मस्जिदों, गुरुद्वारों और गिरजाघरों पर निर्भर नहीं करता और ना ही धर्म पुस्तकें या धर्म आदेश उसकी प्रगति का सबूत हैं। इसका सबूत गिनती के वे जीवित महापुरुष हैं जिन्हें प्रभु रूपी परम तत्व का निजी अनुभव प्राप्त है और हर समय हो रहा है, जिसे पाकर उन्हें बाकी सब चीजें तुच्छ प्रतीत होती हैं। विज्ञान के तजर्बों की तरह रूहानी तजर्बे भी एक विशेष विधि के अनुसार किए जाते हैं। जिस प्रकार विज्ञान का कोई प्रयोग करने से पहले हम उसमें सफलता प्राप्त करने के लिए यह तसल्ली कर लेते हैं कि हमारे औजार साफ सुथरे हैं और बाहर की किसी वस्तु का उन पर कोई प्रभाव नहीं है, ठीक उसी प्रकार अभ्यास में सफलता के लिए जिज्ञासु को सच्चे और पवित्र जीवन की आवश्यकता है। उसमें इतनी योग्यता होनी चाहिए कि वह चैतन्य होकर अपने मन को बाहरी रुकावटों, अंदरूनी उत्तेजनाओं, प्रलोभनों और आसपास के वातावरण के प्रभावों से बचा सके।
ऐसा कर लेने के बाद वह बाहर के मेल जोल के जीवन को छोड़कर उस विज्ञान की प्रयोगशाला में सब दरवाजे बंद करके पूर्ण एकाग्रता के साथ तजर्बा कर सकता है। मूर्ति पूजा या परमात्मा की भक्ति। मनुष्य की आत्मा चेतन, परंतु अदृश्य और शरीर यानी जड़ का मेल है। जहाँ तक मनुष्य जड़ है, जड़ तत्वों के नियम उस पर लागू होते हैं। जड़ तत्वों के नियम जैसे भार शक्ति, आकर्षण शक्ति, जुड़ने की शक्ति, अलंघनीयता, प्रवाह शक्ति आदि। जहाँ तक वह सजीव है, उस पर सजीव तत्वों के नियम लागू होते हैं। सजीव शरीर के नियम जैसे पालन पोषण, बढ़ना, विकास, आत्मविस्तार आदि, जो उसे अपने पालन पोषण और आराम के लिए यत्न करने को प्रेरित करते हैं। जब तक मनुष्य इस शरीर में कैद है और ये नियम उस पर लागू होते हैं, तब तक उसे दुख, दर्द और चिंता बनी रहती है। जब वह इनसे ऊपर आत्मा से संबंध रखेगा, वह सुख स्वरूप हो जाएगा। कबीर साहिब फरमाते हैं, तन धर सुखिया कोई न देखा, जो देखा सो दुखिया हो। इसी विषय में महात्मा बुद्ध का कथन है कि शारीरिक जीवन दुख का रूप है। हर समय शरीर को ही बनाने, संवारने और उसके पालन पोषण में लगे रहना भी वास्तव में मूर्ति पूजा है। इस शरीर के अंदर आत्मा के बनाव श्रृंगार और मालिक के साथ उसे जोड़ने का प्रयत्न करने का नाम परमेश्वर की पूजा है। लेकिन हम इस ओर से बिल्कुल बेसुध हैं, इसके बारे में सोचते ही नहीं। हमें यह भी नहीं पता कि आत्मा का पालन और उसका श्रृंगार किस प्रकार होता है। शरीर से पहले आत्मा का श्रृंगार आवश्यक है। शरीर घर है और आत्मा उसकी निवासी है। केवल घर की सफ़ाई और बनाव श्रृंगार किस काम के, यदि उसमें रहने वाला भूखा, प्यासा और अचेत पड़ा हो? पहले घर में रहने वाला हो, उसके बाद ही घर की ज़रूरत है। हम स्वयं यानी आत्मा को भूलकर शरीर रूपी घर के मोह और प्यार में इतने रच गए हैं कि हम इसकी दीवारों और छत का रूप बन चुके हैं। घर में रहने वाला स्वयं ही घर बना पड़ा है। अगर हम इस शरीर रूपी घर को सुंदर देखना चाहते हैं तो इसमें रहने वाले को सुंदर बनाना चाहिए। यह घर तो बदलता रहता है, पुराना और कमज़ोर हो जाता है। यह सदा एक रूप नहीं रह सकता। इसे एक दिन छूट जाना है।
तुम आत्मा हो, शरीर नहीं। शरीर नश्वर है, वह हमेशा रहने वाला नहीं। शरीर की उचित देखभाल करते हुए इसके अंदर अपनी आत्मा की बैठक पर, जो दोनों भ्रिकुटियों के बीच आंखों के पीछे है, ध्यान एकाग्र करके बैठ जाओ और किसी पहुंचे हुए महात्मा से शिक्षा लेकर अपना संबंध कुल मालिक के साथ जोड़ लो। गुरु अर्जुन देव जी कहते हैं कि यदि कोई मुझे परमात्मा से मिला दे, मैं उसके पांव पकड़ूं, मीठे बोल बोलूं और अपने प्राण उस पर न्यौछावर कर दूं। कोई जन हर स्यों देवे जोर, चरण गहो बको सुभ रसना, दीजे प्राण अकोर। इस तरह हमारी आत्मा मालिक का रंग लेकर सच्चे अर्थों में सुंदर हो सकेगी और इसका झुकाव मालिक की ओर हो जाएगा। पहले अपनी आत्मा को भोजन देना चाहिए, बाद में इस शरीर को। ऐसा करने से हमारे अंदर रूहानी गुण प्रकट हो जाएंगे। इसलिए आवश्यक है कि सत्संग यानी सत्य का संग या ऐसे जीवित पुरुष की संगति करें जिसकी आत्मा परमात्मा में मिलकर परम चेतन हो चुकी हो। ऐसे आध्यात्मिक पुरुष की संगति से और मालिक की दया से हमारी आत्मा का तार कुल मालिक के साथ जल्दी जुड़ जाएगा। काया वही सुंदर है जिसमें सुरत अपने पति उस कुल मालिक शब्द यानी नाम के साथ वास कर रही हो। उस सच्चे पति के साथ मिलाप करने पर इसका सुहाग सदा बना रहता है। शरीर छूटे या रहे, इसकी उसे कोई चिंता नहीं रहती। गुरु अमरदास जी फरमाते हैं, काया कामण अत सुहालियो, पिर वसे जिस नाले, पिर सच्चे ते सदा सुहागण, गुर का सबद संभाले। काया का भेद सतगुर की सेवा करने यानी गुरमुख बनने से प्राप्त होता है। यह चतुराई से प्राप्त नहीं किया जा सकता। यह दात मालिक जिसे चाहे उसे देता है। गुरु अमरदास जी का कथन है, गुरमुख होवे सो काया खोजे, होर सब परम भुलाई, जिसनु दे सोई जन पावे, होर क्या को करे चतुराई। आप एक जगह और फरमाते हैं, सा काया जो सतगुर सेवे, सच्चे आप सवारी। गुरबाणी में आता है, विण नावे दर ढोई नाही, तां जम करे खुआरी, नानक सच वडियाई पाए, जिसनु हर किरपा धारी।
आदर्श धर्म। आज हमें किस बात की जरूरत है? क्या एक नया विश्वव्यापी धर्म स्थापित किया जाए या एक ऐसा धर्म बनाया जाए जो सब धर्मों के गुणों और नियमों का सार हो? यह केवल विचार ही विचार है जो आज तक वास्तव में पूरा नहीं हो सका। किस शरीयत यानी धार्मिक नियमों को छोड़ा जाए और किसको स्वीकार किया जाए? लोगों के स्वभाव और विचार करने के ढंग अपने अपने और अलग अलग हैं और हर एक अपना तरीका उत्तम मानता है। संसार के मतों में समानता और अंतर सदा रहेगा। सबको एक ही विचार पर चलने वाला नहीं बनाया जा सकता। इसके बावजूद इंसानों में आपस में ऐसी रूहानी समानता है, ऐसी सांझी परंपरा है जिसे कोई ताकत तोड़ नहीं सकती। धार्मिक रीति रिवाजों आदि में भेद है, लेकिन मूल बातें सबकी एक सी हैं। इस समस्या को हल करने का केवल एक ही उपाय है कि परमार्थ को एक विज्ञान की भांति संसार के सामने रखा जाए। जो कोई जिस भी धार्मिक विचार या नियम में है, उसी में रहते हुए परमार्थ के विज्ञान को अमल में लाकर सीखे और अपने इस शरीर की प्रयोगशाला के अंदर ही आत्मा का परमात्मा के साथ मिलाप का अनुभव करे। आत्मा का परमात्मा से मिलाप का नाम ही निजी धर्म है। दूसरे शब्दों में प्रभु रूपी सच के साथ जुड़ने के अनुभव का नाम धर्म है। महात्माओं की आत्माएँ मालिक के साथ जुड़ी। उन्होंने अपने अनुभवों का, अर्थात जो कुछ उन्होंने रूहानी मंडलों में देखा, ग्रंथ पोथियों में वर्णन कर दिया। किसी धर्मशास्त्र या मत मतांतर को झूठा ना कहो। झूठा वह है जो उन पर विचार नहीं करता। कबीर साहिब फरमाते हैं, वेद कतेब कहो मत झूठे, झूठा जो ना विचारे। एक और समस्या जो आदर्श धर्म को स्थापित करने की राह में आती है, वह व्यक्तिगत आचरण से संबंध रखती है। जिन्हें मालिक से मिलाप का अनुभव हो गया है, वे सबके साथ प्यार करते हैं। वे मालिक के पिता होने का और सब मनुष्यों के प्रति भ्रातृभाव का अनुभव करते हैं। निश्चित रूप से समझ लो कि जो लोग आपसी द्वेष और भेदभाव का उपदेश देते हैं, उन्होंने मालिक का अभी तक कोई अनुभव प्राप्त नहीं किया, यानी वे मालिक के अनुभव से खाली हैं। हमारी आत्मा को उस मालिक का जो निजी अनुभव होता है, वही हमारा असली धर्म है। हमारे धर्मशास्त्रों में जिन रूहानी अनुभवों का वर्णन किया गया है, उन्हें जब तक गुरु के द्वारा हम अपने अंदर प्रत्यक्ष नहीं कर लेते, तब तक हम उसे अपना धर्म नहीं कह सकते। कैसे साहे जो हम ना भी आहें। हमें ऐसे धर्म की जरूरत है जिसका तजर्बा हमें मालिक के साथ मिलकर हुआ हो।
यदि हम संसार के विभिन्न धर्मशास्त्रों की व्याख्या या जांच पड़ताल करें तो पता लगता है कि उनमें जो सच्चाइयाँ हैं वह उन धर्मों के चलाने वाले महापुरुषों के अपने निजी रूहानी अनुभवों का निचोड़ हैं। उन महापुरुषों ने मनुष्य के आत्मिक जीवन के अंग को विशेष रूप से प्रमुख रखा है। उन्होंने इस बात पर जोर दिया है कि मनुष्य के अंदर कोई ऐसी वस्तु है जो शरीर के बदल जाने पर भी बदलती नहीं। प्रत्येक मनुष्य को अपनी आत्मिक अवस्था का विकास करना चाहिए ताकि वह उस चीज को जान सके जो बदलती और मरती नहीं। मनुष्य जीवन का आदर्श सांसारिक पदार्थों का भोग नहीं, बल्कि उस सत्य की प्राप्ति है जो हर एक मनुष्य के अंदर है। सब धार्मिक पुस्तकों में इस आंतरिक आत्मिक जीवन को जागृत करने और उस महाचेतन सत्य के गुणों को अपने अंदर धारण करने के साधनों का उल्लेख है। कोई सच्चा धर्म प्रेमी यह नहीं कह सकता कि सच्चा धर्म केवल व्यवहार और रीति रिवाजों का समूह है। सब मतों के अनुयायियों का मुख्य आदर्श उस सच को जानना ही है। इसमें कोई शक नहीं कि सैकड़ों ऐसे धर्म और मत हैं जिनमें कर्मकांड पर जोर दिया गया है, पर सबका उद्देश्य उस मालिक की प्राप्ति है और उनकी बुनियाद में एक ही सिद्धांत काम कर रहा है जो नाम, शब्द या कलमे की शिक्षा है। हमारी सुरत के इस शब्द के साथ जुड़ने में ही हमारा कल्याण है। इसी को सुरत शब्द योग कहकर पुकारते हैं। परमात्मा से मिलाप करने का यही एकमात्र रास्ता है। हमें सब धर्मों का प्रेम पूर्वक अध्ययन करना चाहिए और उस मूल सिद्धांत और साझे आदर्श को धारण करना चाहिए ताकि धर्मों की आपसी खींचतान दूर हो सके। हमारे हृदय में पिछले सभी धर्मों के प्रति सम्मान है, क्योंकि सबकी बुनियाद में एक ही मुख्य सिद्धांत और आदर्श है। हमारे हृदय में उन सब पूर्ण महापुरुषों के लिए भी आदर है जो धुरधाम पहुंचे हैं या पहुंचेंगे और जो मालिक के साथ हुए या होने वाले अपने अनुभवों को प्रकट करेंगे। मालिक एक लाबयान भाषा में लिखी गई कभी ना खत्म होने वाली अलौकिक किताब है। वेद, बाइबल, कुरान शरीफ, गुरु ग्रंथ साहिब आदि सब धर्म पुस्तकें मालिक रूपी किताब के बहुत से पृष्ठ हैं जो लिखे जा चुके हैं और इसी प्रकार और अनगिनत पृष्ठ लिखे जाएंगे।
जो पिछले संत महात्मा उस मालिक के अनुभव का वर्णन कर गए, जो वर्तमान महात्मा वर्णन कर रहे हैं और जो महात्मा आगे भी आएंगे, उन सबको हमारा नमस्कार है। आज माया में फंसे हुए इस युग में हम धर्म के बारे में बहुत कुछ सुन रहे हैं। सबके लिए समान धर्म की स्थापना के लिए सम्मेलन होते दिखाई दे रहे हैं। अनेक पुस्तकें लिखी जा रही हैं। धर्म प्रेमियों की दृष्टि असलियत की ओर खींची जा रही है और नैतिक सच्चाइयों और नियमों को, जो सबके लिए समान है, स्पष्ट रूप से संसार के सम्मुख रखा जा रहा है। ऐसे सम्मेलनों, उपदेशों और ऐसी पुस्तकों का अध्ययन एक ऐसे सर्वव्यापी धर्म का आदर्श हमारे सामने पेश कर रहा है, जिसका मकसद हमारी आत्मा का परमात्मा के साथ मिलाप करना है और जो आने वाले समय में संसार का सर्वमान्य और विश्वव्यापी आत्मिक धर्म हो सकेगा। इसमें सब लोग अपने अपने समाज में रहते हुए परमात्मा का अनुभव करने के लिए प्रेरित होंगे और भूतपूर्व तथा वर्तमान समय के आमिल फकीरों, संत महात्माओं तथा ऋषि मुनियों का मान करेंगे। यह ऐसा धर्म है जो परमात्मा ने खुद बनाया है। यह मानव जाति को उसका उपहार है। यह उतना ही पुराना है जितना यह संसार। हमें केवल इसे अपने जीवन में उतारने की जरूरत है। चेतना के स्तर। ए मानव, तू कब तक घड़े के भारी सांचे ढांचे और सजावट से मोहित होकर भ्रम में पड़ा रहेगा? इनसे हटकर घड़े के अंदर जो पानी है उसकी ओर दृष्टि डाल। तू कब तक बाहरी सूरतों पर मोहित होता रहेगा? तू हकीकत का खोजी बन और हकीकत की तलाश कर। बाहर से दिखाई देने वाली सूरतें नाशवान हैं। केवल वह सच्चाई यानी हकीकत अटल और निश्चल है। तू बाहरी शक्लों को देखकर और उनमें मग्न होकर हकीकत की ओर से बेसुध हो रहा है। यदि समझदार है तो सीप में से मोती को निकाल ले। यह सीप तो केवल बाहरी खोल है। यह खोल केवल किसी बहुमूल्य वस्तु को रखने के लिए बनाया गया है। तुझे इसके अंदर झांकने की जरूरत है। सौभाग्यवश अपनी आत्मा के विकास के लिए हम कुछ कदम उठा सकते हैं। हमें पिछले महात्माओं के अनमोल वचनों के भंडार को खोलकर देखना चाहिए। उनमें आत्मा की खुराक छिपी हुई है, जिसे खाकर मन और आत्मा तृप्त हो सकते हैं। गुरु अर्जुन साहिब फरमाते हैं, प्यू दादे का खोल डिठा खजाना, ता मेरे मन पया निधाना।
मनुष्य का शरीर हाथ, पैर तथा अन्य बहुमूल्य अंगों से सुसज्जित है और उसकी बनावट अत्यंत सुंदर है। पर यह बात स्पष्ट है कि शरीर के सारे अंगों में आंखों का स्थान सबसे ऊंचा है। इनका कार्य भी सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। ये हमारी आंतरिक अशांत या शांत अवस्था की झलक देती हैं, इसलिए इन्हें आत्मा के झरोखे कहा जाता है। ये हमारी आंतरिक गति और भावनाओं का प्रभाव औरों पर डालती हैं। एक ख्याल भी जब इनके अंदर झलकता है तो सैकड़ों संसार उलट-पलट हो जाते हैं। इनकी एक निराली बोली है जो मूक है। इशारे इशारे में ही वह सब प्रकट कर देती है, जो और किसी तरह भी प्रकट नहीं किया जा सकता। जागृत अवस्था में आत्मा और मन आंखों के पीछे अपनी बैठक से कार्य करते हैं। यदि किसी अंधे को आवाज देकर पुकारें तो वह भी आंखों के केंद्र पर ही जोर देकर कहता है, हाँ भाई। सपने में मन और आत्मा आंखों के केंद्र से नीचे कंठ चक्र में होते हैं और गहरी निंद्रा में नाभि चक्र में। यदि हमें उस भेद को जानना है जो मन की जागृत अवस्था से ऊपर है, तो हमें अपनी चेतना यानी सुरत को जागृत अवस्था से ऊंची अवस्था में ले जाने की कोशिश करनी है। इसलिए संतों का मार्ग आंखों के केंद्र से शुरू होकर सुरत को चेतना की उच्चतर अवस्था में ले जाता है। इस मार्ग पर चलने के लिए यह जरूरी हो जाता है कि हम उन मंडलों का जिक्र करें जिनका अनुभव आत्मा अपनी यात्रा के दौरान करती है। समस्त सृष्टि को चार मुख्य स्तरों पर बांटा जा सकता है। पहला पिंड, दूसरा अंड, तीसरा ब्रह्मांड, चौथा सचखंड। सृष्टि का ज्ञान प्राप्त करने और परमात्मा के पास पहुंचने का मार्ग इस भौतिक शरीर के अंदर है, क्योंकि जो कुछ बाहर की रचना है वह मनुष्य शरीर के अंदर भी है। भक्त पीपा जी फरमाते हैं, जो ब्रह्मंडे सोई पिंडे, जो खोजे सो पावे। पीपा प्रणवे परम तत्व है, सतगुर होए लखावे। ब्रह्मांड तक की सारी सृष्टि ब्रह्म की सीमा में है और प्रलय में नष्ट हो जाती है। सतलोक के प्रवेश द्वार तक की सृष्टि महाप्रलय में नष्ट हो जाती है। सतलोक अविनाशी देश है जो प्रलय और महाप्रलय की सीमा से परे है। यह संतों का निज धाम है और संत मत का लक्ष्य है। ब्रह्मांड में मुख्य छह चक्र हैं, जिनका प्रतिबिंब अंड के छह चक्रों पर पड़ता है और अंड के छह चक्रों का प्रतिबिंब पिंड के छह चक्रों पर पड़ता है।
जिस प्रकार पानी में पड़ने वाले सूर्य के प्रतिबिंब में सूर्य का आकार होता है, सूर्य की गर्मी या तेज नहीं होता, और पानी के उस प्रतिबिंब की परछाई यदि दीवार पर पड़ती है तो उसमें सूर्य का आकार भी नहीं रहता, केवल कुछ झलक होती है। उसी प्रकार ब्रह्मांड के छह चक्र ब्रह्मांड से अंड और अंड से पिंड तक प्रतिबिंबित होकर अपने मूल रूप के आभास मात्र रह जाते हैं। पिंड के छह चक्र आंखों तक समाप्त हो जाते हैं। वे इस प्रकार हैं। पहला गुदा चक्र यानी मूलाधार, दूसरा इंद्रिय चक्र यानी स्वादिष्ठान, तीसरा नाभि चक्र यानी मणिपुर, चौथा हृदय चक्र यानी अनाहत, पांचवा कंठ चक्र यानी विशुद्ध, छठा नेत्र चक्र यानी आज्ञा जो आंखों के पीछे है। योगी जन पिंड के इन छह चक्रों को जागृत करके ऊपर आते हैं। वे पहले धोती, बस्ती और नेति द्वारा शरीर की मैल को साफ करते हैं। फिर वे अपनी तवज्जो यानी ध्यान को मूलाधार या गुदा चक्र, जिसे गणेश चक्र भी कहते हैं, पर एकाग्र करते हैं। फिर कुंडलिनी को जागृत कर उसे रीढ़ की हड्डी से जोड़ते हैं। कुंडलिनी वह शक्ति जो कुंडली के रूप में रीढ़ की हड्डी के निचले मार्ग में मूलाधार चक्र से ऊपर स्थित है। जागृत की जाने की अवस्था में यह रीढ़ के बीच की नाली से सांप की तरह उठती है और चमत्कारी शक्तियों को उभारती है। और इस प्रकार अभ्यास द्वारा इन चक्रों को पार करके वे आंखों के पीछे आज्ञा चक्र में पहुंचते हैं। ये अभ्यास बड़े कठिन हैं, क्योंकि इनमें प्राणों का संयम करना पड़ता है और गृहस्थ तथा निर्बल मनुष्यों के लिए यह हानिकारक भी हो सकते हैं।